नंदू एक आठ साल का बेहद गरीब बच्चा था। उसके गरीब माँ बाप मेहनत मजदूरी कर घर को चलाने की पूरी कोशिश कर रहे थे, लेकिन कभी कभी वो बहुत ही निराश हो जाया करते, पर फिर वो नंदू की प्यारी सी मुस्कुराहट देखकर अच्छा महसूस करते और फिर काम पर निकल जाते। एक दिन नंदू के माता पिता दोनों काम पर नंदू को नहीं लेकर जाते। अ, बहन, हम थोड़ी देर में घर वापस आ जाएंगे, तब तक तुम नंदू का ख्याल रखना। जहां हम पहले काम करते थे ना, वहां अब काम नहीं है। काम की तलाश में दूसरी जगह बात की है, बस अब थोड़ी देर में आ जाएंगे। ठीक है ठीक है, परेशान मत हो, मैं देख लूंगी नंदू को। नंदू को पड़ोसन के पास छोड़कर वो दोनों दूसरी जगह काम की बात करने चले जाते हैं। वो एक बड़ा सा बंगला था। उस घर में एक पति पत्नी और उनका बेटा रहता था, जो नंदू की ही उम्र का था। बंगले का मालिक हरकिशन नंदू के माता पिता को अपने पास काम पर रख लेता है और वहीं पर ही उन्हें एक कमरा रहने के लिए दे देता है।
नंदू की माँ दिल लगाकर काम करेंगे। यही काम करते रहेंगे तो अपना नंदू स्कूल जाने लगेगा। वैसे भी उसकी दो साल खराब हो गई है।
हाँ, तुम सही कह रहे हो, यहाँ पर दिल लगाकर काम करेंगे और फिर नंदू को भी तो एक अच्छी जगह मिल जाएगी रहने के लिए। अगले दिन ही सुबह सुबह वो लोग अपने थोड़े से सामान के साथ उस सर्वेंट क्वार्टर में आकर रहने लगते हैं। नंदू देखता है वहां पर तरह तरह के पौधे थे, कुछ पौधे तो सब्जियों के भी थे।
मिलजुल कर आपस में जो ठीक लगे वो काम कर लेना, लेकिन मुझे शिकायत नहीं आनी चाहिए। और मेरा बेटा तो तुम्हारे बेटे की उम्र का ही है, उसका भी ख्याल रख लेना।
तभी वो अपने बेटे जय को आवाज लगाकर बुलाता है।
देखो बेटा, स्कूल से आने के बाद ये अंकल आंटी आपका ध्यान रखेंगे, कोई शरारत नहीं करना। हाँ?
जय नंदू को देखता है तो
तुम भी यहीं पर रहोगे? हाँ, मैं भी यहीं पर रहूंगा। चलो तो फिर दोस्त बन जाते हैं।
जय नंदू का हाथ पकड़कर उसे खेलने के लिए ले जाता है। उसके बाद नंदू के माता पिता काम में लग जाते हैं। एक दिन, देखो कुछ सब्जियां हम बाजार से नहीं लाते, वो हमारे बड़े से गार्डन में ही लगी हुई है, वहां से टमाटर तोड़ लाओ। हाँ, ले आऊंगी मालकिन। नंदू की माँ नंदू को लेकर टमाटर तोड़ने के लिए उस बड़े से गार्डन के कोने में जाती है। वहां एक पौधे पर एक बड़ा और बाकी सारे छोटे टमाटर थे। नंदू उस बड़े टमाटर को तोड़ने लगता है कि तभी सारे छोटे टमाटर उसका हाथ पकड़ लेते हैं, पर ये देखकर नंदू डर जाता है।
हाथ छोड़ो मेरा। सारे बगीचे में इतने सारे टमाटर हैं, फिर तुम यहाँ पर क्यों आए हो? ये हमारी माँ है।
अरे मेरे बच्चों, इस तरह गुस्सा मत हो, वो छोटा बच्चा है, डर जाएगा। उसे नहीं पता था ना कि हम लोग jadui tamatar हैं,
अगर यह गलती से ही तोड़ देता आपको तो?
तो मेरा सारा जादू खत्म हो जाता है।
jadui tamatar क्या होता है?
ये कितना मासूम और भोला है। बच्चे, jadui tamatar का मतलब होता है कि हम में जादू है और हम कुछ भी कर सकते हैं।
सचमुच में तुम लोग कुछ भी कर सकते हो?
हाँ हाँ, हम कुछ भी कर सकते हैं।
क्या तुम्हें हम पर यकीन नहीं है? यकीन क्या होता है? इसका मतलब होता है कि तुम हमारी बात को झूठा मान रहे हो। अच्छा, तो तुम जादू जानते हो तो देखो वो मेरी माँ है और देख रहे हो उनकी साड़ी कितनी फटी हुई है, उनकी साड़ी को नया कर दो।
तभी jadui tamatar और उसके बच्चों में से एक रोशनी सी निकलती है जो नंदू की माँ पर गिरती है और उसकी साड़ी बदल जाती है। ये देखकर नंदू की माँ बुरी तरह घबरा जाती है और सारे टमाटर वहां पर फैल जाते हैं। नंदू भागता हुआ अपनी माँ के पास आता है और जोर-जोर से हंसने लगता है। तुम हंस रहे हो? तुम्हें पता भी है अभी क्या हुआ?
हाँ, मुझे तो सब कुछ पता है। माँ, तुम्हें पता है वो पौधा देख रही हो, उस पर जो टमाटर और वो छोटे छोटे टमाटर लगे हैं वो सब jadui हैं। बड़ा टमाटर छोटे टमाटर की माँ है।
चुप कर, ऐसा कुछ नहीं होता। कुछ भी उटपटांग बोल रहा है। मुझे तो ये समझ ही नहीं आ रहा कि ये साड़ी कैसे बदल गई।
कह तो रहा हूं मैं, ये उस jadui tamatar उसके बच्चों ने किया है। और अगर मेरी बात पर यकीन नहीं है तो चलो मेरे साथ, मैं उनसे पूछवा देता हूँ।
नंदू उसे उन jadui tamatar के पास लेकर आता है।
मेरी माँ को आप पर भरोसा नहीं हो रहा, उन्हें भी बताओ कि आप jadui tamatar हो। ये लो, तुम तो सारी दुनिया को बता दोगे कि हम लोग jadui tamatar हैं और यहाँ रहते हैं।
यूं jadui tamatar को बात करता हुआ देख नंदू की माँ नंदू को अपने साथ चिपका लेती है। अरे ये सब क्या है? भला टमाटर भी कभी बात करते हैं? हम कोई आम टमाटर नहीं हैं, हम हैं jadui tamatar और मेरे बच्चे यहाँ रहते हैं। और ये बात बस अभी इस बच्चे को पता चली है और अब तुम दोनों किसी को बताना मत, वरना तो मैं और मेरे बच्चे परेशान हो जाएंगे। नहीं नहीं, हम किसी को नहीं बताएंगे। तुम बिना डर के यहाँ पर रहो। पर तुम लोग यहाँ पर क्यों हो ये तो बता दो।
जब हम बड़े हो जाएंगे तो हम अपनी माँ के साथ अपने देश चले जाएंगे।
एक माँ ही अपने बच्चों को दुनिया का ज्ञान देती है, इसलिए हमें भी ऐसा ही करना पड़ता है और इसीलिए हम लोग यहाँ पर हैं। हमसे कोई मदद चाहिए हो तो बता देना। मदद? कैसी मदद कर सकती हो तुम? जैसी भी तुम्हें चाहिए। हमसे पैसा चाहिए, सोना चाहिए, चांदी चाहिए, जैसा भी तुम्हें अच्छा लगे बस बता देना। अभी तो कुछ नहीं चाहिए। अ, टमाटर तोड़कर मालकिन को देने हैं, वरना वो बहुत गुस्सा हो जाएंगी। नंदू और नंदू की माँ टमाटर लेकर घर के अंदर जाते हैं। नंदू की माँ नंदू से कहती है, ये बात किसी को बताना मत। नंदू भी अपनी माँ से वादा करता है कि वो ये बात किसी को नहीं बताएगा। नंदू रोज jadui tamatar के बच्चों से बात करता और वहीं पर खेलता कूदता। एक दिन वो jadui tamatar के बच्चों से बात कर रहा था कि तभी जय चाबी हाथ में घुमाता हुआ आता है और अपने पापा की गाड़ी में बैठकर उसे स्टार्ट कर देता है।
उधर क्या कर रहे हो नंदू? आओ तुम्हें आज मैं गाड़ी में घुमाता हूँ।
जय को गाड़ी स्टार्ट किया हुआ देख नंदू की माँ भाग कर आती है।
नहीं बेटा, तुम ये क्या कर रहे हो? अभी तुम बहुत छोटे हो, गाड़ी से उतरो, ये चाबी मुझे दे दो।
नहीं नहीं, मैं चाबी नहीं दूँगा। मैं भी पापा की तरह गाड़ी चलाऊँगा।
और ये कहकर वो गाड़ी स्टार्ट करने लगता है और उधर ये देखकर नंदू की माँ बुरी तरह घबरा जाती है। वो भागकर jadui tamatar के पौधे के पास जाती है।
हमारी नौकरी चली जाएगी, तुम कुछ करो, उस बच्चे को गाड़ी से बाहर निकाल दो।
अरे अरे, तुम परेशान मत हो, मैं देख लेती हूँ। तभी अचानक से जय गाड़ी से बाहर निकल आता है और चाबी नंदू की माँ के हाथ में आ जाती है। तभी वहाँ पर नंदू के बाबा आते हैं। देखो तो अभी जय ने क्या किया, वो तो भगवान का शुक्र है कि jadui tamatar ने उसे बचा लिया।
क्या कहा? jadui tamatar ने? ये तुम क्या बोल रही हो?
नंदू की माँ अपने पति को वो सारी बात बता देती हैं और जय का हाथ पकड़कर उसे घर के अंदर ले आती हैं। अगले दिन टमाटर के बच्चे बड़ी ही शरारत कर रहे थे, एक दूसरे से लड़ रहे थे और बातें सुना रहे थे। नंदू उन लोगों की बातें सुनकर हंस रहा था। तुम चुप हो जाओ बच्चों, देखो तो ये बच्चा तुम्हारे ऊपर कैसे हंस रहा है।
तो उसे हंसने दो, उसे अच्छा लग रहा है।
नहीं, वो हंसने वाला नहीं हंस रहा है, तुम्हारा मजाक उड़ा रहा है, इसलिए तुम लोग चुप हो जाओ और इस बात से ये सीखो कि आपसी लड़ाई को लोग हंसकर ही देखते हैं। माँ को ऐसे कहते हैं वो चुप हो जाते हैं। तभी नंदू की माँ वहाँ आ जाती हैं और दुखी होकर jadui tamatar से कहती हैं, तुमने कहा था जो मुझे चाहिए वो तुम मुझे दे सकते हो। देखो हम मेहनत करने से नहीं घबराते, लेकिन तुम इस बड़े बंगले को देख रहे हो, हम दो जने सुबह से लेकर रात तक इस घर की सफाई में और कामकाज में लगे रहते हैं। इस बीच हम अपने बेटे को देख नहीं पाते और मैं चाहती हूँ कि नंदू भी और बच्चों की तरह स्कूल जाए, अपनी पढ़ाई करे और बड़ा आदमी बने। सही कह रही हो, एक माँ को ही इस तरह बच्चों की फिक्र होती है। देखो ना, मैं भी तो अपने बच्चों की फिक्र के लिए यहाँ आई हूँ। बस अब ये दो दिन में ही बड़े हो जाएँगे, फिर हम लोग यहाँ से चले जाएँगे। क्या तुम मेरे लिए एक काम कर सकती हो?
<laughs> हमारी माँ तो सारे काम कर लेती है, हमने खुद देखा है।
तुम इन बच्चों की बात मत सुनो, मुझे बताओ तुम्हें क्या जरूरत है। हमारा खुद का कोई काम करवा दो ताकि हम अपने बच्चे को देख सकें और हमारा घर अच्छे से चल सके, हम इसकी सारी जरूरतें पूरी कर सकें। ज्यादा की ख्वाहिश नहीं है, बस इतनी कि जिंदगी आराम से चले। ठीक है, इतना परेशान मत हो, मैं समझ गई हूँ तुम क्या चाहती हो। तुम अपने उसी छोटे से घर में चले जाओ, वो घर अब छोटा नहीं रहेगा, सब जरूरत का सामान वहाँ पर होगा और तुम्हें जो भी व्यापार करना है वो मुझे सोचकर बता देना। नंदू की माँ टमाटर और उसके बच्चों को धन्यवाद कहती हैं और उसके बाद वो अपने पति के साथ अगले दिन जब अपने छोटे घर पर वापस आती हैं तो वो देखती हैं कि उसके आँगन में वही jadui tamatar और उसके बच्चे आ गए हैं। ये देखकर वो लोग खुश हो जाते हैं।
हमने सोचा नंदू जब यहाँ आ गया है तो हम वहाँ रहकर क्या करेंगे, एक दिन ही सही हम नंदू के साथ खूब खेलेंगे।
जाने से पहले jadui tamatar नंदू के माता-पिता और नंदू को बहुत सारी चीजें देकर जाते हैं।
अब नंदू के पिता टमाटर बेचने का काम शुरू कर देते हैं और नंदू को स्कूल में एडमिशन दिला देते हैं। इस तरह वो लोग अपना खुशी खुशी जीवन बिताते हैं।